कि हालो फैंड्स इस वीडियों को कराने बाली हूं ग्लम्स आप इंडिया चप्ट के कोश्चन और यह कोश्चन डेफिनिट आपको बोड़ एक जमें मिलेगा और आपको मैं जिसे हिंदी मैं करूंगे सब्सक्राइब कर दो यह चैप्टर तीन पार्ट में डिवाइड है पार्ट एब इक फ्रॉंग और थार्ड टी फ्रॉंग असम्ट कोश्चन बताए गया चैप्टर के भारत की जलक तो अलगलग जगह से इसमें पार्ट तीन इसमें दिखाए गये तो मुस्ली मैंन दिखें सक्के 70-70 आए तो यह थे मैंना बताया है तो आपको देख लेना है हीदी इयो साइंस को मिल fear मुल्स घ्याएं यह आपको प्र ledgeट बाता है जो यह तैस von उन Service में बटाया गया तो आप गरेक्टर पूस्टार्फ हंसे पूछ कि पैडर पैडर वर्ड और कबाई इसका मतलब क्या चैप्टर में तो बहुत सिंपल आपको certified समय एक दिना इंदे लेसना वेकर फोन गुवा दबर्ड पैडर इस्टेंड पर वेकर तो बेकर को ही यहां पर पैडर बोल जाता है एमसी क्यों में आएगा तो आप वेकर पर टिक कर देंगे ठीक है और कवाई इनकी ड्रेस होती है सिंगल पीस लॉंग फ्रॉक होती है जो कि घुटनों तक पहुंचती है रीचिंग डाउन टू नीज घुटनों तक इसकी लंबाई होती है जो गुवा के बेकर होते हैं वो इन्हें पहनते हैं तो यह है कवाई ठीक है यह ड्रेस एक तरीके के और यह पैडर किसे बोलते हैं आपको बोलते हैं यह दोनों ही बाते मैंने करवा रखे हैं जब करेंगे तो वहां से भी आपको पता चल जागा इसलिए बोलते हैं आप करेक्टर कर लीजिए आपके सौट अपने अप्रेडियो हो जाएंगे ठीक है इह बाला आया था 2022 में और यह आया था यह बाला को शलाश्ट ही रहाए था ठीक है तो इसमें मतलब किस तरीके से वह त्यारी करते हैं यह पूछा गया है बेकर स्वर्णिग में फट्टियों को बट्टियों में वह पाव बनाते हैं यह इनका डेली का रुटिंग होता है क केरी लोफ इनको पाव को क्या करते हैं एक टोकरी में ले जाते हैं ठीक है उसके बाद उसको सेल करते हैं इस तरी के साब लिग देंगे सोट में थार्ड कोश्चन हां और वेकिंग उस्टू भी अप्रॉफिटेबल प्रॉफिशन उनके लिए लाबकारी विफसाय कैसे था किसके लिए वेकर के लिए तो इसका भी रिजिन था देख लेते हैं कैसे आप कह सकते हैं तो इसमें आप लिखेंगे वेकिंग उस्टू भी अप्रॉफिटेबल प्रॉफिशन ये तो कोश्चन में से आप ले लेंगे विकॉज क्योंकि दा फेम्ली वेकर्स जो वेकर की फेम्ली थी नेवर स्ट्राब्ड इसका मतलब था वो कभी भी भूके नहीं रहते थे ही एन इस फेम्ली हुए है और उनका परवार यहां तक कि उनके नौ करवी हमेशा खुश रहते थे ठीक है इसलिए हम कहा सकते हैं कि यह वेक्षाय उनके लिए बहुचा था तो बहुत सिंपल है यह मैंने लॉंग में भी बताई थी यह बाते तो आप लॉंग करेंगे तो अब यह मैंने जो यहां पर हैडिंग डाल रखी है यह आपको मिल जागा प्लेस में या फिर मैं कमेंट स्क्षिन में लिंक दी दूंगी तो वहां से आपका लिजीगा ठीक है यह आपको करक्टर्स में करना है बागी कुर्ग और टी प्रॉम आसम में कोई भी करक्टर नही नहीं क्योंकि एमसी के पूछ लेते हैं लोकेस एपरॉल सॉट कोशन बहुत ही सिंपल है वाट इज कुर्ग फेमस फॉर कुर्ग किस के लिए फेमस है यह फिर में क्रॉप्स क्या है ठीक है कौन-कौन सी में इसमें फसले हैं कुर्ग में जो होती है तो यह कॉफी के लिए रिन फॉरेस्ट यह पर बहुत सारे हरेवरी जंगल है इस पैसे मसालों के लिए फेमस है और जुसकी में क्रॉप अगर पूछी जाए तो वह है कॉफी कॉफी पर आप टिक करेंगे ठीक है का से कुर्ग का से कॉफी इसमें पूछाता है कौन सी नदी फ्लो होती इसमें तो कहसे कावेरी आपको ध्याना वड़ से कावीरी कहा से कुर्ग क्या से कॉफी कह से इसकी मेंिकरोफ है और कॉर्ग को लैंड और helpless रोलिंग लिग्हा जाता है यह देख लिए कि उतार चड़ावाली पहाडिया क्यों बुलते हैं कुर्ग को ऐसा क्या है बहुत सारी भालबे ही हिल्स है तो इसमें आप वही लिख देना रॉलिंग हिल्स सारा सीरीज भूलो बहुत सारी उताव च़ड़ा वाली महांपर पाहडियां लो हैं इसी लिए एक ये कोर्गों लेन्ड-फ लॉलिंग हिल्स बहुत अची जगह हैं एक पहाड़ी उसे लिए को इसको रॉलिंग हिल्स पोलते हैं सिंपल इसे हैवन भी वह बोला आता है प्रतवीका स्वर्ग भी कहते है कुर्ग को बहुत अच्छी जग है ठीक है अगर आपने चेप्टर पढ़ा होगा तो आपको पता भी होगा उसके बाद यह कोश्चन में इंपोरेंट है यह भी 2022 पर पुछा गया तो कौन-कौन सी अनिमल्स आप कुर्ग में देख सकते हैं तो बहुत सारे अलगवार टाइप और एमजी के लिए आपको याद अखना महासीर लार्ज फ्रेस बटर पूछा गया ठीक है यह मचली है ताजी पानी में रहने वाली अब इसमें दिखो कोई भी करेक्टर नहीं है बस यह पूछा कि कुर्ग के लोगों के बारे में बताओ आप उनके लोगों के बारे में आ कहानी इसके बहुत ही फिमस कहा जाता है आप अलेकजंडर मतलब अलेकजंडर आर्मी ठीक है सिकंदर सिकंदर की सेना शेट बैक यहां पर आई थी घुमने मतलब ऐसे जा रही तो वह यहीं पर रुख जाती उन्हें यह जगह इतनी अच्छी लगी कि उनका जाने का मनी नह उनी लोगोंने जो 16 6 सेंगे टीक और आप स्कुठ रहे थी लोगोंसे लोगोंसे वहीं आ सवागोड बिलेते हैं जैसा Lynn करना कुर्ख के लोगों और मसक्तिना करते इससे की कुपया बोला जाता है जो को क्या हुआ है विंकर, की बने की एक कल्ग मैरों कुलो sommes आबेरी कासी कोफी अशे है आप रखेंगे लिहां साल कूफिया बाल वार्ण वाए अरे बिया और गता है जो यह गुऩिशें घाती यह से कुफिया क्या है यह अरीविन की लोगों दारा पहने वाली है ठीक है अरब की लोग इसको पहनते थे यहां के सिपाई भी बहुत बहुत ही आगया सुतनर भारत के जो पहले थल सेना देच मने थे जनरल करियप्पा का से करियप्पा ही आ गया वह भी कुर्गी थे करियप्पा पूछा गया है कि जनरल का नाम क्या था तो करियप्पा का से याद रहीगा ना का से करियप्पा कुर्गी थे और एक में बात आपको और याद होनी चाहिए कि कुर्गी की लोगों को क्या एक स्पेसल परमिसर मिलती है कि बिना लाइसेंस के आगने सास्तर रख सक पूछा गया तो आप इसमें कोई भी करक्टर में नहीं करना है आपकी सौर्ड जो मैंने बता है वो कर लेने हैं पूछा थे कौन से रिवर फ्लो होती है लाज़ प्रेस्पाटर कौन सी है इस तरह से जैनल करें पाई आपके याद रखना है अब पार्ट सी मतलब पार्ट थार्ड है टी फ्रॉम असम असम में टी बहुत फेमस है ठीक है यह इसके राइटर है अरुप को मरदत्ता सौर्ट कोशन देख लेते हैं इसमें बहुत राइट है कि एक दो है बस प्रांजल और राजबीर यह दोन कहां जा रहे थे ओ प्रांजल के फादर का प्रफशन क्या था ठीक है पूंच्छा गया है यह क्या काम करते थे प्रफशन था दो मेरे जबसे पहले प्राइजल और राजबीर जा रहे थे यह जा रहे थे आ cocon डा detail में दोनों क्लास में थे स्कूल में पड़ते थे तो भाइंस से असम जा रहे फादर का क्या थे मतलब महां पे जो चाय का बगी चा creation में उसके चे इंश मैनेजर थे किसके प्रांजल के फादर ठीक है एल आए गया है पर प्रांजल फादर मैनेजर थे ठीक है टी गाडन में कहां पर असम में तो उनों he has invited राजवीर to visit his home तो राजवीर को invite किया गया था किसके घर पर प्रांजल के घर पर कव summer vacation के जो holiday होती है उस बीच में उसको बुलाए गया तो इसलिए वो दोनों कहां जा रहे थे असम जा रहे थे ठीक है तो प्रांजल का घर कहां था आसम में था दहरकना और राजवीर का डेली में ये दोनों क्लासमेंट थे तो यह हो कि मैं आपको आराम से बता रहीं जिससे कि आपको को भी confusion रहे और अच्छे से learn हो जाए उसके बाद यह long में आपको कर लेना है यह बहुत पुछ जाता है कि दो श्टोरी पूछता है कि चाय की खोज कैसे होई थी कभी-कभी नाम देता है चायना में बताओ चायना में क्या बोला जाता है किस तरीके से खोज जोई और एक इंडिया में ठीक है भारत में कैसे होई दो स्टोरी पूछे आती है कैसे भी पूछ जाए है आपको सैर यही रहेगा कुछ भी वो बोल दे तो देख लएत आदसे हैं अ कि दो श्टोरी में चायना में सबसे में का चायना चायना में में लिखेंगे इसके हिंदी एक मिल्ट को इसमें यह आपको नहीं करना है यहां से डबल हो रहा है यहां से लिखना वाज बंडे बंडे ठीक है यह लाइना मत लिखना फ्यू लीप्स ओफ दे ट्विंग्स प्रॉंद फाइब यह फायर है यह फायर वर्नी अंडर दपाट फैल फार्ठ ट इसके आप हंदिक्ळ लीखेंगे यह बर्तन की नीचे जल रही टहनियों ससे लिख पत्तिय जहां पर उसमें पानी बोःल हो जाती है जिसके एकदम से टेस्ट डिलीसियस हो जाता है स्वाथ अपानी में ऐसा कहा जाता कि वो चाय की पतियां ही ठीक इस तरह के साथ यह चीन का हो गया चायना वाला तो इसमें आप यह मत लिखना यहां से लेकर यहां तक ठीक है बंडे अफ्यू लिप्स यह लिखते ना कि में स्प्रिंट पर रहा है कि चायना के बाद आप इंडिया वाली स्टूरी में आप कहले कि भारतीय में मतलब दंद काता क्या फिमस है इसमें काता है एक बार बहुत विच्चू वह उस्टू फिल स्लीपी जिनने नीद आया करती थी कप डूरिंग मैडिशन जब मतलब पलके ही काट दे उन्हें नीद आ ज़िती तो इसलिए क्योंकि जब ध्यान करती थे थे ना था निद आन लगती स्लिए उन्हें प्लके काट दी फिर उसके बाद लिखींगे वहां से 10 पौदे हो गए थे कितने 10 प्रांट्स दस पौदे हो गए थे उसके बाद वेंदा लीप्स फ्रॉम दीज प्रांट्स जब इन पौदो की पत्तियों को विए वर पुट इंटू हॉट बाटर गरम पानी में डाला गया तो ऐसा कहा जाता है बैनिश्ट स्लीप मतलब नीद गायब हो गई इन पत्तियों से तो इसलिए मतलब यह कता है भारत में कि इस तरीके से चाय की कोज हुई थी क्लियर तो इस तरह साब लिख देंगे ठीक है यह हो गया इंडिया बाला चायना का मैंने करवाई दिया तो इस तरह से पूरा हो गया चप्टर कंप्रीट इ मैं आपको रिवीजिन में सारे mcq बगार भी पूरा करवा दूंगी क्योंकि mcq से आपकी percent increase होगी 20 mark ऐसे ही आप नहीं जाने देंगे तो पूरा आपको कवर करवाऊंगी सभी सब्सेट का तो कर लीजेगा और वीडियो को लाइक कर दिया करो जितना हो से कर दिया करो तो मिलते हैं नेक्स प्रियम नेक्स टोफिक के साथ थेंक्यू साथ थेंक्यू सामच